बाईयों और बहनों आपने मुझे आमंत्रित किया और एक ऐसे विशय के लिए जिसके साथ अभी मैं फिलहाल में उसी में बड़ा कंज्यूमड हूँ और अभी आपने जनल साब का की बातें सुनी और आपको मैसूस हुआ होगा कि वो बहुत सही फर्मा रहे थे उनका गुस्सा वाजिब था और ये गुस्से को शांत मत होने दिजेगा नहीं तो बहुत बड़ा हमको इसका प्राइस पे करना होगा इन्होंने आखरी में एक बात कही कि अब समय आ गया है कि हम चीजों को ब्लैक और वाइट में हम बताएं तो मैं कुछ दिन पहले एक टेलिविजन चैनल पर था तो मैंने यही बात कही थी उन्होंने हम से पूछा कि आप सल्यूशन बताईए तो मैंने का सल्यूशन तो सबसे बड़ा सिंपल है आप चीजों को ब्लैक और वाइट में अब देखिए ग्रेक आप कोई स्कोप है नह तो ब्लैक और वाइट से मेरा क्या मतलब है कि जो बाटला हाउस एंकाउंटर जिनों ने किया या तो वो एंटी नाशनल थे या वो पॉलिटिशन जो उसको क्वेस्चन कर रहा है वो एंटी नाशनल है दोनों चीज़े तो हो नहीं सकते हैं है मंत करकरे एक अनकॉंस्टिशनल अथॉरिटी से बात कर रहे थे और वो ऐसी चीज़ें उनसे शेर कर रहे थे जो कि ऑफिशन सीक्रेट्स एक एक प्लेटिट ब्रीच था तो या तो करकरे एंटी नाशनल थे या नहीं तो यह पॉलिटीशन एंटी नाशनल थे या दोनों ही एंटी के बाद एक किताब लिखी गई 26-11 RSS की साजिश उसको या तो लिखने वाला एंटी नाशनल था या उस बुक को रिलीज करने वाला एंटी नाशनल थे या दोनों ही एंटी नाशनल थे तो यह ब्लाक एंड वाइट आप डिसाइड कर लीजिए यह दो बातें नहीं हो सकती हैं यह फोक टंग से यह कुछ राजनितिक लोग यह सोचते हैं पार्टियां कि एक से यह कहवा तो दूसरे से यह कहवा तो वो उधर भी हम अच्छे बने रहे इधर भी अच्छे बने रहे वो नहीं हो सकता तो यह देखें यह जमाना जो है इसको बड़े ध्यान से जो आपका परसेप्शन है लड़ाई की परसेप्शन को आप चेंज कर दीजे लड़ाई जारी है यह प्रॉक्सी वार चल रहा है इसको जो भी नाम दे दीजे प्रॉक्सी वार कह दीजे सब कन्मेंशनल वार कह दीजे और यह प्रॉक्सी वार क्या है यह पिछले जैसा जर dangerous war हो सकता है और इसके इस war के soldiers कौन है? इस war के soldiers वो केबल बं धमाके करने वाले नहीं है वो तो है ही उनको पीछ-बीच में जो modules है उनको activate किया जाता है, उस proxy war के जो main soldiers है यह हमारे जैसे अंगरी जी बोलने वाले लोग, मैं अभी television channel पे था, तो एक जर्नलिस्ट नाम नहीं लोगा किसी का वो आए टॉपिक कुछ और था पॉलिटिसाइजेशन अफ टेरर पे था जिसके बारे में मैं बाद में बात करूगा आपसे उन्होंने ऐसा लग रहा था कि जैसे उनको एक वो ब्रीफ लेके आएं वो हैं तो जर्नलिस्ट लेक और बड़े चतुराई से कैसे शुरू किया कि भाई मैं तो एक जर्नलिस्ट था और मैं आई बी के भी बीट में रहा हूं रो के भी बीट में रहा हूं और बड़े अच्छे आफसर हैं और कुछ खराब आफसर भी हैं और राजंदर कुमार जैसे भी खराब आफसर हैं तो ये प्रोक्सी सोल्जर्स अब आप बताईए कि जब भी कोई बात होती है हिंदुस्तान पाकिस्तान वारता यह पीस वारता शांती वारता की को यह नहीं पूछता कि यार वो जो चालीस कैम्प है प्योंके में उसको बंद करवा दो किसी ने यह उठाई यह बात मत भेजो किसी को चब्वी से ग्यारह होता है चब्वी से ग्यारह के खून के छीटे अभिसाइद सूखे भी नहीं थे और आपके एक मुख मंत्री जिनका कोई बॉर्डर नहीं है पाकिस्तान से जिनका कुछ नुकसान फायदा नहीं है पाकिस्तान से वो पाकिस्तान का दौरा करते हैं किसी ने देश में यह सवाल पूछा नहीं कि आप किस लिए गय थे पाकिस्तान क्या आप फॉरिंड डायरेक्ट इंवेस्टमेंट ले क्या आप सेकलियूरिजम का पार्ट लेने कहते उनसे या वो क्या स्पेशल पैकेज विशेस राज दर्जा उनसे मागने कहते तो यह सवाल देखिए मैं डिप्लोमेसी में यह विजिट्स इतने आसानी सेरिंज नहीं होती है पाकिस्टान जैसा भूखा नंगा देश इतना इ क्या मकसद था यह सबाप अंदाजा लगा लीजिए आज जो इंडियन मुझाहिदीन का जो हब हो गया है आप देख लीजिए कहां से कहां शिफ्ट किया है यह क्या यह महज कोइंसिडेंस था यह पॉलिटिसाइशन आफ टेरर का मैं एक और बात आपको बता रहा हूँ इसके पहले कुछ चंद साल पहले एलेक्शन्स हुए दो राजनितिक पार्टियों के लीडर ओसामा बिन लुक अलाइक्स को लेके कैम्पेइनिंग कर रहे थे उस बेचारे को वो वो फेस ओवर दे के पांच सो रुपया उसको देते थे मुझे मालूम है और वो उसको जग जगर ले जाते थे तो आप बताईए साब आप क्या कॉंस्टिचुएंसी बिल्ड करना चाह रहे हैं यह जो राजनेता जो गए पाकिस्तान तो उनके मैंने एडवाइजर से पूछा कि यह बताईए यह क्यों गह थे पाकिस्तान तो बहुत पेस्टरिंग के बाद वो बड कि अगर आप यह सोचते हैं कि पाकिस्तान जाने से मेरे वोट बैंक में इजाफा होता है तो यह कितनी डेंजर सोच है आप आप समझ समझ लीजे इसको तो यह जो प्रॉक्सी वॉर जो है यह हर स्टेज पर लड़ा जा रहा है और मैं आपको एक और बात बता दू जनरल साब से मेरी बात होती रहती है देखिए यह जो प्रॉक्सी वॉर होता है यह इंटेलिजेंस एजन्सी का काम होता है प्रॉक्सी वॉर जो पाकिस्तान के द्वारा जो चलाया जा रहा है उसमें वहां का जो military intelligence complex जो है यानि कि ISI और मिलिटरी का जो वो है उसके तहट ये पूरा और्गनाईज होता है प्रॉक्सी वार में पाकिस्तान ने माहिरता हाजिर कर ली है क्योंकि जब सोवियत इन्वेजन हुआ था अफ़दानिस्तान पे उस समय इन्होंने अमेरिकन के साथ मिलके एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी थी और उस समय से आप देखेंगे कि ये इनकी जो जो एक्सपर्टीज है प्रॉक्सी वार में ये बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि इसको पोलिटिकली कैसे मैनेज करना है इसको डिप्लामेटिकली कैसे मैनेज करना है और इनको ये भी मालूम है कि जो अमेरिकन्स हैं इनको कैसे बेकूफ बनाना है वो हमारी और आपकी तरह seduce नहीं होते है वो भी अपने बच्चों को भेजते हैं अमेरिका लेकिन वो उनको ये भी मालूम है कि बेकूफ कैसे बनाय जाता है तो उस proxy war में वो बड़े वो महारता है वो हासिल कर चुके हैं और हम उसका नुकसान जो भुगत रहे हैं ये तब किसे निजात नहीं मिलेगा जब तक हमें ये एहसास नहीं होगा देश के लोगों को कि ये लड़ाई जारी है क्या होता है कि हम जब भी कोई इक बड़ा सा कोई हमला हो जाता है तो एक लोग सारे television channels पे वो बड़े-बड़े आप क्या चाहते हैं लडाई चाहते हैं किस लड़ाई की बात करो लड़ाई तो हो रही है वह अपने मन से निकाल दीजिये कि लड़ाई का मतलब है वह उजंडा फैराना और ओपर टैंक के ऊपर बांगडा करना वह लड़ाई के तरीके बिल्कुल बदल चुके हैं अब देखिए आप इस प्रॉक्सी वार का आप कैसे मुकाबला कर रहे हैं मैंने कहा कि ये प्रॉक्सी वार इंटेलिजेंस वार्स होते हैं तो इंटेलिजेंसी चलाते हैं हाल फिलहाल में क्या हुआ सबसे पहले आपने एक आफिसर था करनल पुरॉक्सी मिलिटरी इंटेलिजेंस का वो आफिसर के अभी कोट अफ इंक्वारी हुई जिसमें तीन दर्जन से जादा आफिसरों ने इस बात की पुछ्टी की कि वो सभी को लूप में लिया हुआ था उस आफिसर ने इंडियन मुजाहिदीन और लशकरे तोईबा में वो इन्फिल्ट्रेट कर गया था महाराष्ट का एटीएस जो था इस आफिसर को बुलाता था लेक्चर लेने के लिए और चब्वी से ग्यारा के पंदरा दिन पहले इस आफिसर को इन लोगों ने एरिस्ट कर लिया आज भी कोई भी उस पर पुक्ता चार्ज नहीं है और मुझे इस बात की आशंका है कि ये जितने लोग हैं पता नहीं ये बचके भी जेल से निकलेंगे की नहीं है मुझे इस बात की बहुत आशंका है उसके बाद आपने क्या किया बड़े ध्यान से सुनिए का मैं मैं हमेशा तत्थ बोलता हूँ अगर मेरा फैक्ट कहीं पर गलत हो जरूर पॉइंट आउट कीजेगा कि मैं गलत चीजें बोल रहा हूँ उसके बाद जो कोर है जो कोर है आपका इंटर्नल सिक्यूरिटी का इंटेलिजेंस ब्यूरो उसको टार्गिट किया जाता है उसी समय जब यह चीज हो रही होती है तो आप एक पंजाब में एक इंस्पेक्टर रैंक का आदमी खड़ा हो जाता है सुर्जीत क्या नाम था जोबी सिंग था वो कहता है कि मुझे के पीएस गिल ने मेरे से 83 फॉल्स एंकाउंटर किये थे आप बताईए किसी इंस्पेक्टर रैंक आदमी की इतनी मजाल हो सकती है कि वो बिना किसी से किसी प्रलोभन के इतने साल बाद और यह सब चीजें एक साथ हो रही है उसके बाद साथ आपने गुजरात पुलीस के बारह दस करीब एक दरजन आफिसर को अगर आप इस तरह के से आप डील करेंगे उसको बिलकुल मतलब अजन एनिमी अफ दे स्टेट हैं तो आप बताईए कि वहां के इंटर्नल सिक्यूरिटी को क्या होगा तो ओवर रॉल आप देखें तो एक बहुत ही सिस्टमेटिक अटैक है ये आपके पूरे इंटेलिजन्स ओगनाइजेशन का और जो इंटेलिजन्स ओगनाइजेशन जो की पॉप प्रॉक्सी वार का काउंटर वो कर सकती है उनको आपने क्या किया कि एक दूसरे से लड़वा दिया CBI को IB से लड़वा दिया मालेगाउं 2006 के केस में आपने महाराष्ट ATS को CBI और ATS को NIA से लड़वा दिया आप बताइए अगर कोई भी प्राइम मिनिस्टर होता तो ये कौन सी बड़ी चीज है कि इसको वो खुद इसका रिजॉल्ड नहीं कर सकता था एजेंसी में हमेशा से राइवलिरी रहती है और मैं इस राइवलिरी को बहुत हेल्दी मानता हूं कभी कभी डुप्लिकेशन मल्टिप्लिसिटी ओफ इंटेलिजेंस बहुत जरूरी है तो आप अगर आप ही के सरकार के नीचे CBIB है आप ही के सरकार के नीचे आई भी है आप दोनों को मिला के सभी एजेंसी को मिला के आप इसको रिजॉल्ड कर सकते थे लेकिन नहीं आप विच हंटिंग करना शुरू कर दिये और मैं आपको बता दूँ मैं भी रॉ में नौकरी कर चुका हूँ और मेरे को अगर कोई CBI में इंटरोगेशन के लिए बुलाता चाहे मैं अपनी जान देता मैं नहीं जाता इंटरोगेशन के लिए अगर मैं आई बी का डिरेक्टर होता मैं राजंदर कुमार मेरे डेड बॉड़ी पे जाता साथ देखिये क्या है कि एक इंटेलिजन्स एजन्सी का काम क्या होता है हम कुछ हमको कहीं से इंफॉर्मेशन मिलता है एक नेटवर्क होता है और वह नेटवर्क बहुत तरह का नेटवर्क होता है हम जब कोई भी इन्फॉर्मेशन देते हैं तो उसमें बहुत internal चेक्स होते हैं कि आपका source क्या था ऊस source का credibility क्या है ये सारी चीजें चेक होती है और जिस लेवल पर अगर आप जितना higher लेवल पर आप भेजएंगे उतना ज्यादा इस्टिंट चेक होता है मैं यहनी कहता हूं कि गलतियां नहीं होती होंगे गलतियां जरूर होती है लेकिन कभी मोटिव में कोई गलती नहीं होता है आफिसर इनकॉम्पीटिंट हो सकता है। आफिसर अपना हो सकता है कि वो कोई उसमें कोई डिले कर जाए अपने काम में या उसकुछ काम में कुछ समझने में गलती हो जाए। लेकिन कोई ऑफिसर मैं 99.999% की बात कर रहा हूं। वो कभी भी क्रिमिनल मोटिव से या अंटी नाशनल मोटिव से वो कभी नहीं यह होगा। यह चीज आप मान लीजिए। तो एक यह आई-बी ऑफिसर का क्या यह था। उसने एक इंपुट जेनरेट किया। वो इंपुट डिल्ली आती है। डिल्ली से उसका वेरासिटी चेक होता है। और उसके बाद से उस पर करवाई होती है। और देखिए एक F2 που के बारे में आपको सब से को मालूं है दू자가 होया, फिर उसको F2्य को रिवाई्स किया गया। और यह बड़ा coincidence था कि एफिट एफिट आप देखिएगा कि जब यह revise हुआ है उसी समय इनके खिलाफ जो यह था वो initiate हुआ क्योंकि यह पूरे जो conspiracy यह बनाया था इसमें एक ही रोड़ा था यह AIB का input तो उसको किसे उसको भी sacrifice करने में इन्हों ने दो बार नहीं सोचा तो आज यह स्थिती है देश में कि कोई भी जो intelligence organization में जो लोग input देते हैं वो 10 बार सोचेंगे कि हम दें कि ना दें अगर देंगे तो हमको कारवाई की जाएगी और पहले देखिए हम सब लोगों ने बहुत यह intelligence का game जो है यह साधू संतों का game नहीं है इसके legality में जाएंगे तो आपको एक information नहीं मिल सकता है किसी organization में अगर infiltrate करना भी legal है आज मैं यहां बोल रहा हूँ हो सकता है कोई आई बी वाले बैठे हुए हो यहां पे मेरी बात सुनने के लिए वो भी legal एक तरीके से क्योंकि उन्होंने आपसे permission नहीं लिया लेकिन अगर वो ऐसा कर रहे है तो वो उनका duty है बहुत अच्छा कर रहे है तो आप अगर इस तरीके से politicize करोगे intelligence organizations को तो आप किसके कहने पर यह कर रहे हैं मुझे ऐसा मुझे मुझे ऐसा लगता है कि कहीं पर इन लोगों को हफीज सहीद से बहुत डर है नहीं मैं माजाक नहीं कर रहा हूँ आप इसको बहुत सरी सीरिसली लीजी देखिए जिस तरीके से उसामा बिन लाडेन अमेरिका के लिए था उसी तरीके से हफीज सहीद हमारे लिए तो आज ये क्यों हफीद सईथ साब उसामा जी ये कहां से ये हुआ और आप लोग कहेंगे कि ये टेरर ये टेरर का सेंटर क्या है ये कहां से फेसिलिटेट हो रहा है तो ये टेरर वहीं से फेसिलिटेट हो रहा है जहां से कि जब विनायक से इनको बेल मिलता है उसके चंद दिन के अंदर उनको प्लाइनिंग कमिशन के हेल्थ कमिटी का मेंबर बनाए जाता है वो से वोdies एपीसेंटर वहीं है जहां पे लोग वह सामा जी और हफीढ सुअइद कहते है अ में यह कॉन सा पत्ख है बहुत से यहां पत्ख है शांती पत्ख भी अधे जो बहुत सारे पत्ख है're तू यह कहां 26 से 11 के पहले यह जितने जो पैटर्न आफ अटैक्स है मैंने पूरा उस पे स्टडी किया हुआ है अगर अजमल कसाब नहीं पकड़ा गया होता तो सारी तैयारी की जा चुकी थी इसको हिंदू टेरर बनाने की इसको इसकी पूरी तैयारी की जा चुकी थी आप अगर ध्यान देंगे तो हिंदू टेरर का उसी के दो महीने पहले पहला केस आया और वो एक छोटा वो मोदासा में ब्लास्ट हुआ था चोटा सा और वहां पे मालेगाओं टू दो हजार आट यह यह मेरे एनालिसिस के मुताबिक इसलिए किया गया था कि ताकि जब 26 से 11 हो तो एक बैक इंडियन्स को शौक न लगे कि हिंदू टेरर नाम का भी कोई चीज है लेकिन यह धरती का सौभाग कही है कि वो अजमल कसाब को पूरी इंस्ट्रक्शन थे अपने आपको उड़ा ल ही है इनको एक हो रहा है वो समझहौता बलास्ट को लेकर है क्योंकि समझहौता बलास्ट में डेविड हैडली की जो मौरकन वाइफ जो है थी फॉजिया अउतलह अब मैं नाम उसने अमेरिकन एमबसी में खुच जाके बोला था कि मेरे हजबन नहीं एक है यूएस क्या जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है वो आज तक इस चीज को मेंटेन करता है कि ये लशकर-े-तोईबा का हाथ था और इसका जो मेन कॉडिनेटर था एक कराची बेस बिजनेसमन कम लशकर-े-तोईबा एक्टिविस्ट आरीफ कसमानी उसका हाथ है तो ये थियोरी म है क्योंकि जहां-जहां मतलब जो मुस्लिम कैजुल्टीज हुए इनका कहना था कि ये इनी का काम है तो ये फस गए हैं के समझावता में और दूसरी जगह ये कहां पे फसे हैं आके ये 2006 वाले जो आपका ये माले गाउंबलास 2008 में हुआ था और 2006 में हुआ था अब वहां पे RDX इस्तमाल हुआ था अब ये इस्टैबलिश नहीं कर पा रहे हैं कि ये RDX कहां से है आप अकबारों में थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा इन चीजों को ये इतने बेकूफ हैं अरे कहानी बनाओ तो थोड़ी मतलब उसका वो सोच समझ के बनाओ पहले ये ये आर्मी स इन्हों ने RDX निकाला तब नेक्स डे किसी ने बोला कि भाई आर्मी में तो RDX होता ही नहीं है तो कहने का मतलब ये है कि ये जो प्रॉक्सी वार हम देख रहे हैं ये बड़ा डेंजरस परपोर्शन है इसमें पॉलिटिशियन सामिल है इसमें जर्नलिस्ट शामिल है इसमे सो कॉल ये जो आपके लिबरल इंटेलेक्चुल्स है वो वो शामिल है तो ये देखिए अभी क्या है कि मुझे नहीं मालूम की अगली वारदात जो होगी जैसे अभी गया में हुआ है ये इसमें कि मुझे तो कोई आश्चर की बात नहीं है अभी कुछी एक दो साल पहले क framework क्या हुआ था जब ये रोहोंगिया के in के लिबरले के हुए अभी जो class हो रहा है वो महीं महीं के hypedche लई है वो तो बूझे रोहूंगिया के clarity किये वहार पे south southern अभिजया पल्स्राद कैन मैं होगा कई Buddhist temples destroy हुए वहाँ पे उसके बाद यह आया कोकरा जहार में कोकरा जहार से यह अजाद मैदान मुंबई में मुंबई से यह travel किया आपको पूने में पूने से हैदराबाद हैदराबाद से बैंगलुरू और उसके बाद कितना बड़ा exodus हुआ जो हमारे बच्चे है न surprise की बात नहीं है देखिए जब तक आप problem को define नहीं करेंगे उसका solution नहीं निकलेगा और यह बड़ा आजकल एक trick निकल गया है कि जैसे ही आपने बोला कोई एक word लिड़ लिए इस्लाम बोल दिया मुस्लिम बंदेरे कौन कहता है कौन ना कोई इस्लाम टेरिस्ट है ना नहीं नकार सकता है मैंने पाकिस्तान के एक फॉर्मर नाशनल सेक्यूरिटी एडवाइजर से मैंने खुद बात कि और उन्होंने मैंने उन से पूछा कि क्या पाकिस्तान आर्मी में रैडिकलाइजेशन है तो उन्हेंने कहा कि मैं डिनाई नहीं कर सकता हूं और उन्होंने कहा कि यहीं कि मैं ये बात उन्होंने मेरे से कही कि नहां अपने गाओं में गया और आज देखा कि यहको आप मस्जिद है नीया मस्जिद कत है उसमें केवल चार-पाँच लोग जा रहे हैं तो मैंने पूछा यह मस्जिद कौन तो है यू सके बगल में एक मस्जिद हैं तो लोगों ने कहा हिए वहाबीयों का मस्जिद है तो एक वहाबी वेव यह पूरे दुनिया को कंजूम कर रहा है है इसको accept करně क्या यह है ना इसका मुसिलिम से लेना देना है कुछ नहीं से इसलाम से लेना देना है तो उसी तरीके से ये वहाबी का जो वेव जो है वो हमारे धर्ती पे भी आ गया है तो जब तक इस बात को आप कबूल नहीं करोगे आप इसको कभी भी इसका आपको solution नहीं मिला रही बाद intelligence agencies की मैं नहीं समस्ता था कि मुझे एक ऐसा वक्त भी देखने को मिलेगा और ये एक इतफाक नहीं है मैं फिर दुबारा कहता हूं कि अगर कोई भी patriotic prime minister होता तो उसको ये बहुत पीड़ा होती कि ऐसा क्यों हो रहा है और वो सारे intelligence को बुला के वो जो ऐसे ऐसे चीज़ें जो होती रहती है उसको वो resolve करता न कि उसको उनके फैन करता उनके जो भी ऐसे जो डिफरेंसेज उभर करते हैं यहां तो डिफरेंसेज प्लांट किया हुआ है तो यह मैं यहीं पर अपनी बात खत्म करूंगा question answer session में आप जो सवाल होंगे तो उस समय मैं और भी तफसीर में जो कुछ छूट गया है मैं कर प्लाइए और इंसर्गा कर वाल्बा मैं और कंभ थरेंसेज पेसी ज्हां इल्ग पुछ और प्लाँ चन द estatन कर गा करये थरेंसेरेंसेज धरेंसेज्ट बषक और गश्वाशन हे वह प्त तो पूबगर एलम यहेंसेजगउ घजये कर प्लाईबंवट नग्ये म माम पर्